And on and on we'll go.
बच्चों चलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग का जो बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग जो इधर पे Syllabus को ख़त्म करने के लिए कोशिश कर रहे हैं उसको हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तो फिर आज हम लोग बच्चों क्या करेंगे, आज हम लोग ELECTROCHEMISTRY का थर्ड टॉपिक आज हम लोग स्टडी करेंगे। अभी तक हम लोग दो टॉपिक्स हम लोग कवर कर लिए हैं, कौन सा कौन सा, एक तो Redox Reaction और दूसरा वाला हम लोग क्या पढ़ा था लास्ट लेक्चर पे, EMF of cell. तो फिर आज हम लोग किसके बारे में इधर पे स्टडी करेंगे, Standard eletrode potential के बारे में हम लोग इधर पे स्टडी करेंगे। बच्चों ये हम लोग का रिवाइज Syllabus है, तो फिर मैं पहले क्या करूँगा, इधर पे जितना भी रिवाइज Syllabus था या फिर जो reduced syllabus था उसको हम लोग पहले ख़त्म करेंगे, उसके बाद हम लोग जाके कुछ एक्स्ट्रा पढ़ेंगे। तो फिर चलिए हम लोग आज का लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और आज हम लोग किसके बारे में स्टडी करेंगे, Standard eletrode potential के बारे में आज हम लोग इधर पे स्टडी करेंगे। तो फिर चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। बच्चों देखिए इधर पे Standard eletrode potential क्या होता है मैं आप लोगों को इधर पे समझाता हूँ। बच्चों जनरली हम जब क्या करते हैं, गैल्वेनिक सेल कंस्ट्रक्ट करते हैं, उस टाइम पे हम लोग क्या करेंगे, कोई भी मेटल रॉड को हम लोग कहाँ पे डिप करते हैं, हम लोग उसका खुद का सॉल्ट सॉल्यूशन पे उधर पे डिप करते हैं। सपोज मेरा ये जो मेटल रॉड था उसको मैं डिनोट किया एम के साथ, तो मेरा नीचे पे उधर पे सॉल्यूशन पे क्या प्रेजेंट होना पड़ेगा, उधर पे एम एन पॉजिटिव प्रेजेंट होना पड़ेगा, मतलब उसका सॉल्ट सॉल्यूशन प्रेजेंट होना पड़ेगा। तो फिर हम लोग का उधर पे नीचे पे क्या होगा, उस मेटल का क्या होगा, पॉजिटिव पार्ट मतलब कैटायोनिक पार्ट उधर पे हम लोग का प्रेजेंट होगा। बच्चों जब भी हम लोग मेटल रॉड को कहाँ पे डिप करते हैं, उसका खुद का ही सॉल्ट सॉल्यूशन, मतलब नीचे पे जब उसका क्या होगा, एम एन पॉजिटिव प्रेजेंट होगा सॉल्यूशन पे, तो भी हम लोग का उधर पे दो रिएक्शन होता है, एक तो उधर पे रिडक्शन रिएक्शन होता है, दूसरा ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है। अभी सपोज मैं बोला जो सॉल्यूशन पे एम एन पॉजिटिव था वो आके क्या हो गया, इधर पे मेरा मेटल रॉड पे आके डिपॉजिट हो गया, मतलब वो क्या कर रहा था उधर पे, वो इलेक्ट्रॉन लेके उधर पे डिपॉजिट हो रहा था। जैसे कि मैं ये वाला जो बीकर है उधर पे उसी को दिखा रहा था, मेरा सॉल्यूशन से क्या हो रहा था, एम एन पॉजिटिव आयन आके क्या कर रहा था, जो मेरा उधर पे मेटल रॉड था उधर से इलेक्ट्रॉन ले रहा था और लेके मेरा मेटल रॉड पे आके वो क्या हो गया था, डिपॉजिट हो गया था। तो फिर हम लोग का एक तो रिएक्शन ये होगा, मेरा सॉल्यूशन से क्या होगा, जो एम एन पॉजिटिव आयन होगा वो रिड्यूस होगा और रिड्यूस होके वो कहाँ पे आ जाएगा, मेरा मेटल रॉड पे आके डिपॉजिट हो जाएगा। तो फिर ये मेरा फर्स्ट वाला जो एक क्या हो गया उधर पे रिएक्शन हो गया, मतलब उधर पे रिडक्शन वाला रिएक्शन के बारे में मैं बोल रहा हूँ। अच्छा अभी दूसरा वाला रिएक्शन क्या होगा, ये जो मेरा मेटल रॉड था, मेटल रॉड हम लोग का क्या हो सकता है, ऑक्सीडाइज हो सकता है। और अगर मेटल रॉड ऑक्सीडाइज होगा, ऑक्सीडाइज होने से वो क्या हो जाएगा, मेरा मेटल रॉड अगर ऑक्सीडाइज होगा तो फिर वो कुछ इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, मतलब इधर पे उसका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगा, एम एन पॉजिटिव, और उधर पे कुछ एन इलेक्ट्रॉन सपोज वो रिलीज कर दिया। मतलब इधर पे दो रिएक्शन हो रहा है, एक तो मेरा उधर पे रिडक्शन रिएक्शन हो रहा था, फर्स्ट केस पे मैं बोल रहा था रिडक्शन रिएक्शन, जो मैं इधर पे ये बीकर पे दिखाया आप लोगों को, ये बीकर पे मेरा कौन सा वाला रिएक्शन मैं आप लोगों को शो किया, रिडक्शन वाला। और दूसरा वाला उधर पे मेरा एक और रिएक्शन हो रहा था ऑक्सीडेशन वाला, और ऑक्सीडेशन पे मेरा क्या हो रहा था, वो जो मेरा मेटल रॉड था, मेटल रॉड क्या हो रहा था, ऑक्सीडाइज होके सॉल्यूशन पे आ रहा था एम एन पॉजिटिव फॉर्म हो रहा था उधर पे। तो फिर ये जो बीकर था इधर पे मैं आप लोगों को ऑक्सीडेशन वाला उधर पे जो रिएक्शन हो रहा था उसको दिखा रहा था। बच्चों जनरली उधर पे हम लोग का बीकर के अंदर पे क्या होता है, दोनों रिएक्शंस हम लोग का एक साथ पे होता रहता है। और अगर वो रिएक्शन हम लोग का इक्विलिब्रियम पे सपोज क्या होगा, इक्विलिब्रियम पे जब पहुंचेगा, पहुंचने के बाद अगर हम लोग का क्या होगा, कोई एक रिएक्शन का रेट अगर कुछ फास्ट हो जाएगा, सपोज मैं बोला उधर पे रिडक्शन रिएक्शन का रेट क्या हो गया compare to the oxidation reaction उधर पे फास्ट हो गया, तो फिर हम लोग बोलेंगे उधर पे हम लोग का जो हाफ सेल था उधर पे क्या हो रहा है बोल के हम लोग बोलेंगे रिडक्शन हो रहा है बोल के बोलेंगे। और अगर इन केस सपोज अगर हम लोग का इक्विलिब्रियम पे पहुंचने के बाद उधर पे हम लोग का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन रिएक्शन का रेट ज़्यादा हो गया, तो भी हम लोग बोलेंगे कि वो जो मेरा हाफ सेल है उधर पे हम लोग का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है बोल के बोलेंगे। लेकिन होने में उधर पे हम लोग का दोनों रिएक्शन एक ही साथ होता रहेगा, उधर पे एक तो रिडक्शन होता रहेगा और उधर पे क्या होता रहेगा, ऑक्सीडेशन होता रहेगा। और रिएक्शन जब होता रहेगा एक पॉइंट ऐसा आएगा उधर पे हम लोग का क्या होगा, इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट हो जाएगा। और इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट होने के बाद हम लोग का जो उधर पे ओवरऑल जो रिएक्शन का रेट फास्ट होगा, सपोज अगर रिडक्शन रिएक्शन का अगर रेट फास्ट होगा तो फिर हम लोग बोलेंगे कि उधर पे हाफ सेल पे क्या हो रहा है, रिडक्शन रिएक्शन हो रहा है। और अगर हम लोग का उधर पे ऑक्सीडेशन रिएक्शन का रेट अगर ज़्यादा होगा तो फिर हम लोग बोलेंगे कि वो जो मेरा हाफ सेल है उधर पे मेरा क्या हो रहा था, ऑक्सीडेशन हो रहा था। तो फिर अभी अगर बच्चों देखिए जब रिडक्शन होगा, रिडक्शन होने के टाइम पे मेरा क्या कर रहा था, मेरा सोल्यूशन से क्या हो रहा था, एम एन पॉजिटिव आयन्स जाके कहाँ पे मेरा डिपॉजिट हो रहा था, मेरा मेटल रॉड पे आके डिपॉजिट हो रहा था। और अगर मेटल रॉड पे अगर मेरा पॉजिटिव आयन्स आके डिपॉजिट होगा तो फिर मेरा ये जो मेटल रॉड होगा उसके ऊपर पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, मेरा पॉजिटिव चार्ज। और ये जो आप लोगों का जो सॉल्यूशन था, नीचे पे हम लोगों का जो सॉल्यूशन था उधर पे मेरा क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज का कॉन्सेंट्रेशन कम हो गया। तो फिर मेरा ये जो बीकार होगा, बीकार पे हम लोग का क्या आ जाएगा, उधर पे निगेटिव चार्ज उधर पे हम लोग का क्रिएट हो जाएगा। तो ये आप लोग देख सकते हैं इधर पे हम लोग का क्या हो गया, चार्ज सेपरेट हो गया। और जब भी चार्ज सेपरेट होता है हम लोग बोल रहे हैं कि उधर पे क्या हो रहा है, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो रहा है। और ये जो हम लोग का इधर पे रिडक्शन के टाइम पे जो हम लोग का इधर पे चार्ज सेपरेट हो रहा है उसको हम लोग बोलेंगे रिडक्शन पोटेंशियल। और आप लोग अगर नेक्स्ट वाला जो इधर पे राइट हैंड साइड वाला जो बीकर था उधर पे अगर आप लोग देखेंगे, उधर पे देखिए तो मेरा क्या हो रहा था, जो मेटल रॉड था, मेटल रॉड क्या हो रहा था, सॉल्यूशन पे ऑक्सीडाइज होके आ रहा था। मतलब सॉल्यूशन पे मेरा एम एन पॉजिटिव आयंस का कॉन्सेंट्रेशन इधर पे क्या हो रहा था, इंक्रीज हो रहा था। तो फिर सॉल्यूशन पे अगर एम एन पॉजिटिव आयंस का कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज होगा तो फिर मेरा जो सॉल्यूशन होगा उसके ऊपर पे कौन सा चार्ज आएगा, सॉल्यूशन के ऊपर पे आएगा पॉजिटिव चार्ज। और आप लोगों का जो इधर पे जो मेटल रॉड था उसके ऊपर पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, निगेटिव चार्ज आ जाएगा। क्यों निगेटिव चार्ज आएगा इधर पे मेटल रॉड पे, क्योंकि हम लोग का वो जो मेटल उधर पे जो एटम था वो क्या कर रहा था, एन इलेक्ट्रॉन उधर पे छोड़ के आया था। तो फिर इलेक्ट्रॉन अगर छोड़ के आएगा मेटल रॉड के ऊपर पे मेरा कौन सा चार्ज आ जाएगा, निगेटिव चार्ज आ जाएगा। और बच्चों ये जो हम लोग का इधर पे जो हाफ सेल होगा उसको हम लोग बोलेंगे ऑक्सीडेशन हाफ सेल, मतलब उधर पे मेरा क्या हो रहा था, ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रहा था। तो फिर हम लोग का ये जो राइट हैंड साइड पे जो हम लोग का बीकर है वो मेरा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ऑक्सीडेशन हाफ सेल को रिप्रेजेंट कर रहा है। और हम लोग का जो इधर पे जो बीच पे मिडिल पे जो हम लोग का जो बीकर है वो हम लोग का किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रिडक्शन हाफ सेल को रिप्रेजेंट कर रहा है। होने में दोनों रिएक्शंस उधर पे हो रहा था, कौन सा कौन सा, एक तो ऑक्सीडेशन दूसरा रिडक्शन, लेकिन इधर पे ओवरऑल रेट किसका ज़्यादा है, हम लोगों का रिडक्शन रिएक्शन का उधर पे रेट ज़्यादा है, इसलिए हम लोग उसको क्या बोल रहे हैं, उधर पे क्या हो रहा था बोल के बोलेंगे, रिडक्शन हो रहा था बोल के बोलेंगे। सिमिलरली हम लोग का अगर ऑक्सीडेशन का रेट अगर कहीं पे ज़्यादा होगा तो फिर हम लोग बोलेंगे उस हम लोगों का हाफ सेल पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है बोल के हम लोग बोलेंगे। बच्चों हम लोग का ये जो राइट हैंड साइड पे जो चार्ज सेपरेट हो रहा था इन टर्म्स ऑफ ऑक्सीडेशन, उधर पे उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बोलेंगे। और इधर पे जो मेरा बीच पे जो उधर पे रिडक्शन होने के टाइम पे जो इधर पे क्या हो रहा था, चार्ज सेपरेट हो रहा था, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिडक्शन पोटेंशियल बोलेंगे। मतलब जो चार्ज सेपरेट हो रहा था किसके किसके बीच में, एक तो मेटल रॉड और दूसरा सॉल्यूशन के बीच में, उसको हम लोग जनरली क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोलते हैं। बच्चों जब भी मेरा मेटल रॉड और इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन के बीच में उधर पे हम लोग का चार्ज सेपरेट क्रिएट होगा तो फिर हम लोग बोलेंगे कि उधर पे पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, और वो जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोलते हैं। तो भी आप लोगों का इधर पे डेफिनेशन पे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पे लिखा हुआ है, the electrical potential difference set up between the metal and its ion in the solution is called electrode potential. हम लोग का जो मेटल रॉड है और साथ ही साथ उसका जो नीचे पे जो सॉल्यूशन था जहाँ पे उसका आयन्स प्रेजेंट था, उसके बीच में जो हम लोग का इधर पे क्या हो रहा है, एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो रहा है या फिर जो चार्ज सेपरेट हो रहा था उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोलते हैं। नेक्स्ट अभी Standard eletrode potential क्या होता है। Standard eletrode potential मतलब क्या होगा, आप लोग जो नीचे पे जो इधर पे क्या ले रहे थे, सॉल्ट सॉल्यूशन ले रहे थे, उसका कॉन्सेंट्रेशन अगर आप लोग वन मोलार मेंटेन करेंगे, अगर उसका कॉन्सेंट्रेशन वन मोलारिटी मेंटेन करेंगे, मतलब वन मोल पर लीटर अगर सॉल्यूशन अगर आप लोग नीचे पे लेंगे तो फिर आप लोग बोलेंगे कि वो मेरा जो हाफ सेल होगा वो मेरा क्या है, स्टैंडर्ड हाफ सेल है। और उस टाइम पे जो हम लोग का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Standard eletrode potential बोलेंगे। तो फिर डेफिनेशन पे उसी बात को लिखा हुआ है, if in the half cell the metal rod is suspended in a solution of one molar concentration, अगर हम लोग क्या करेंगे, मेटल रॉड को वन मोलर कॉन्सेंट्रेशन पे अगर सस्पेंड कर देंगे, मतलब उसको अगर डिप कर देंगे, and the temperature is kept 298 kelvin, और टेम्परेचर को हम लोग को उधर पे फिक्स करके रखना है। टेम्परेचर हम लोग कितना फिक्स करेंगे, 298 केल्विन उधर पे हम लोग फिक्स कर देंगे, मतलब standard temperature. Then the electrode potential is called standard electrode potential. और उस टाइम पे जो हम लोग का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Standard eletrode potential बोलेंगे। अगर हम लोग कॉन्सेंट्रेशन वन मोलारिटी और साथ ही साथ टेम्परेचर 298 केल्विन मेंटेन नहीं करेंगे, उस टाइम पे जो हम लोग का पोटेंशियल डिफरेंस होगा उसको हम लोग बोलेंगे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। और जब हम लोग उधर पे कॉन्सेंट्रेशन को फिक्स कर देंगे वन मोलर और टेम्परेचर को हम लोग फिक्स कर देंगे 298 केल्विन, उस टाइम पे जो हम लोग का उधर पे पोटेंशियल डिफरेंस होगा उस हाफ सेल के अंदर पे, उसको हम लोग क्या बोल लेंगे, Standard eletrode potential बोल लेंगे।
बच्चों मेरे ख्याल से आप लोगों को इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और Standard eletrode potential के बीच में जो डिफरेंस होता है आप लोगों को समझ में आ रहा है। तो फिर नेक्स्ट भी अभी हम लोग चलिए हम लोग किसका स्टडी करेंगे, इधर पे हम लोग मेजरमेंट ऑफ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। तो फिर चलिए हम लोग कैसे इधर पे कोई भी इलेक्ट्रोड का हम लोग क्या कर सकते हैं, उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को मेजर कर सकते हैं, लेकिन कैसे करेंगे उसके बारे में हम लोग अभी स्टडी करते हैं। तो बच्चों अभी देखिए इधर पे हम लोग मेजरमेंट ऑफ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल अभी हम लोग पढ़ने के लिए जा रहे हैं, लेकिन उस टॉपिक को पढ़ने के लिए हम लोग को एक बात मालूम होना है, किसके बारे में मालूम होना है, हम लोग को रेफरेंस इलेक्ट्रोड के बारे में हम लोग को मालूम होना पड़ेगा। नहीं तो आप लोग बोल सकते हैं स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बोल सकते हैं, नहीं तो आप लोग बोल सकते हैं उसको नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। तो फिर जब स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बोलेंगे उस टाइम पे उसको हम लोग डिनोट करते हैं या फिर एब्रीविएट करते हैं S dot H dot E C. और उसके बाद अगर हम लोग नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बोलेंगे उस टाइम पे उसको हम लोग डिनोट करेंगे N dot H dot E. तो फिर ये उसका क्या हो गया, एब्रीविएशन हो गया। बच्चों अभी ये स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या है मैं आप लोगों को थोड़ा सा इधर पे समझा रहा हूँ। बच्चों जब भी हम लोग क्या करते हैं इलेक्ट्रोड कंस्ट्रक्ट करते हैं, मतलब जब भी हम लोग उधर पे क्या करेंगे हाफ सेल्स उधर पे जब भी हम लोग कंस्ट्रक्ट करते हैं, कंस्ट्रक्ट करने के टाइम पे जनरली हम लोग क्या करते हैं, ऊपर पे क्या होता है हम लोग का एक मेटल रॉड होता है और उसको हम लोग कहाँ पे डिप कर देते हैं, उसका खुद का ही सॉल्ट सॉल्यूशन पे हम लोग उसको डिप कर देते हैं। लेकिन अगर हम लोग इन केस अगर हाइड्रोजन का अगर उधर पे इलेक्ट्रोड बनाने के लिए जाएंगे, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड बनाने के टाइम पे हम लोग का क्या होता है, हाइड्रोजन हम लोग का क्या होता है गैस फॉर्म पे एग्जिस्ट करता है। तो फिर हम लोग उधर पे हाइड्रोजन को तो ऐसे सस्पेंड नहीं कर सकते जैसे हम लोग मेटल रॉड को उधर पे सस्पेंड कर रहे थे उसका सॉल्यूशन पे। तो फिर हम लोग उधर पे कुछ ऑल्टरनेट वे से हम लोग का उसका जो कंस्ट्रक्शन होता है करते हैं। कैसे करते हैं मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझा देता हूँ। बच्चों देखिए हम लोग क्या करेंगे, एक बीकर लेंगे, जैसे पहले भी ले रहे थे हम लोग बीकर, इधर पे भी हम लोग क्या करेंगे बीकर लेंगे। और इधर पे हम लोग नीचे पे अगर हम लोग का क्या करना है उधर पे कॉन्सेंट्रेशन अगर वन मोलर करना है तो फिर हम लोग क्या कर लेंगे, नीचे पे वन मोलर एच सी एल ले लेंगे। अगर वन मोलर एच सी एल लेंगे तो फिर उधर पे हम लोग का जो H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन कितना होगा, उधर पे वन मोल होगा। उधर पे कॉन्सेंट्रेशन कितना हो जाएगा, H plus ion का वन मोल होगा। तो फिर हम लोग उधर पे स्टैंडर्ड कंडीशन को मेंटेन कर रहे हैं, मतलब हम लोग का जो नीचे पे सॉल्यूशन था उसका कॉन्सेंट्रेशन कितना हम लोग मेंटेन कर रहे हैं वन मोल, मतलब स्टैंडर्ड कंडीशन पे हम लोग उसको कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। और सपोज मैं बोला कि उसका टेम्परेचर भी कितना था टू नाइन्टी एट केल्विन था, उसका टेम्परेचर भी हम लोग का कितना था टू नाइन्टी एट केल्विन था। तो बच्चों अभी हम लोग का क्या होता है, कैसे उसको हम लोग कंस्ट्रक्ट करते हैं, हम लोग का इधर पे क्या होगा, ये जो एक हम लोग का इनलेट है, इधर से हम लोग क्या करेंगे हाइड्रोजन गैस को इधर पे हम लोग पास करेंगे और वो जो हाइड्रोजन गैस होगा उसका आप लोग का प्रेशर आप लोग कितना मेंटेन करेंगे वन बार।
वन बार प्रेशर हम लोग इधर से क्यों पास कर रहे थे, हम लोग का उधर पे तभी क्या होगा, स्टैंडर्ड उधर पे प्रेशर हम लोग का मेंटेन होके रहेगा। तो हम लोग इधर से क्या करेंगे, हाइड्रोजन गैस को इधर से पास करते रहेंगे, तो फिर हाइड्रोजन गैस इधर से बबल होता रहेगा, हम लोग का इधर पे सॉल्यूशन पे आता रहेगा हाइड्रोजन गैस। और हम लोग का क्या होता है, ये जो नीचे पे मैं इधर पे क्या किया हूँ, इधर पे एक फॉइल लगा के रखा हूँ, वो किसका है, finely divided platinum coated on platinum foil. मतलब हम लोग का ये जो नीचे पे जो हम लोग का एक क्या है फॉइल है, वो किसका फॉइल है, प्लेटिनम का फॉइल है। बच्चों ये प्लेटिनम फॉइल हम लोग इधर पे क्यों उधर पे प्लेस करते हैं, ताकि हम लोग का क्या हो, वो जो हाइड्रोजन गैस आ रहा था उसको कुछ सरफेस मिले, ताकि उधर पे वो जाके क्या हो सके, सेटल हो सके। तो भी हम लोग का इधर पे क्या हो रहा था, ये जो प्लेटिनम फॉइल था उधर पे आके हम लोग का हाइड्रोजन गैस आके इधर पे क्या होगा, उसको सरफेस मिलेगा और वो उधर पे क्या होता रहेगा, सेटल होता रहेगा। और हम लोग क्या करेंगे, उसको अगर डिप कर देंगे सोल्यूशन पे, तो हम लोग का सेम केस इधर पे भी हो रहा था। हम लोग क्या कर रहे थे, मेटल रॉड को कहाँ पे डिप कर रहे थे, सोल्यूशन पे, और इधर पे भी हम लोग का क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन हम लोग का जो एलिमेंट होगा वो उसका सॉल्यूशन पे जाके क्या हो जाएगा, डीप हो जाएगा। और नीचे पे हम लोग का सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन कितना हम लोग मेंटेन कर रहे थे, एच प्लस का वन मोलर कॉन्सेंट्रेशन मेंटेन कर रहे थे। तो बच्चों इधर पे हम लोग का रिएक्शन क्या होगा, अगर हम लोग बोलें कि इधर पे अगर रिडक्शन रिएक्शन होता है, हम लोग generally in terms of reduction हम लोग उसको लिखते हैं, तो फिर अगर रिडक्शन होगा तो फिर क्या होगा, एच प्लस एक इलेक्ट्रॉन उधर पे मेरा क्या करेगा, गेन करेगा। गेन करने के बाद हम लोग का उधर पे क्या फॉर्म होगा, हाफ एच टू फॉर्म होगा। ये क्या होगा, मेरा स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का रिएक्शन होगा। ये क्या हो गया उसका स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का रिएक्शन। बच्चों उसका रिप्रेजेंटेशन हम लोगों का ये जो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है उसका रिप्रेजेंटेशन थोड़ा सा अलग है, और जनरली हम लोग का गैस इलेक्ट्रोड जितना भी होता है उसको हम लोग इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। तो फिर उसका रिप्रेजेंटेशन मैं आप लोग को इधर पे दिखा रहा हूँ, राइट हैंड साइड पे आप लोग देखिए उसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। हम लोग का देखिए इधर पे जो मेटल रॉड तो इधर पे प्रेजेंट नहीं था। जनरली हम लोग का क्या होता है, जब भी हम लोग हाफ सेल को रिप्रेजेंट करते हैं उस टाइम पे हम लोग क्या करेंगे, सपोज मेरा एक मेटल रॉड होगा, मेटल को हम लोग इधर पे फर्स्ट पे लिखेंगे और उसका क्या था, सॉलिड फॉर्म पे था, और उसके बाद हम लोग एक स्लैश देते हैं। स्लैश देने के बाद उधर पे उसका क्या था, आयोनिक फॉर्म था, उधर पे हम लोग एम एन प्लस से उसको जनरली डिनोट करेंगे। लेकिन हम लोग का इधर पे हाइड्रोजन गैस के केस में मेटल तो नहीं था, हम लोग का क्या मेटल उधर पे प्रेजेंट था, उसके ऑल्टरनेट पे हम लोग का इधर पे प्लेटिनम फॉइल था। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले प्लेटिनम फॉइल के बारे में इधर पे लिखेंगे प्लेटिनम सॉलिड, और उसके बाद हम लोग एक स्लैश देंगे। स्लैश देने के बाद उधर पे हम लोग क्या लिखेंगे, हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस हम लोग उधर से पास कर रहे थे। ये मेरा क्या हो गया, ये जो मैं इधर पे एम लिख रहा था ये वाला पार्ट को इधर पे ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक स्लैश देंगे। स्लैश देने के बाद उधर पे उसका मेरा जो आयोनिक फॉर्म, मतलब उसका जो मेरा आयन जब फॉर्म हो रहा था उधर पे क्या फॉर्म हो रहा था, एच प्लस, और वो मेरा एक्वस फॉर्म पे उधर पे मेरा क्या हो रहा था, प्रेजेंट था। तो फिर इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, जनरली कोई भी गैस इलेक्ट्रोड को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। तो फिर ये उसका क्या हो गया, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का रिप्रेजेंटेशन पार्ट हो गया।
और उसका जो रिएक्शन वाला पार्ट मैं आप लोग को इधर पे दिखाया है, ये दोनों बात को आप लोग नोट करके रखिए। रिएक्शन ये हो गया और इसके बाद ये क्या हो गया था मेरा रिप्रेजेंटेशन वाला पार्ट। बच्चों मेन जो बात था मैं आप लोग को अभी बोलता हूँ, हम लोगों का ये जो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेफरेंस इलेक्ट्रोड भी बोलते हैं, नहीं तो उसको हम लोग नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड भी बोलते हैं। बच्चों आईयूपीएसी ने बोला है कि हम लोग का उधर पे जो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड जो हम लोग कंस्ट्रक्ट करे थे इन टर्म्स ऑफ हाइड्रोजन, उसका रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू हम लोग कितना मानेंगे, जीरो मानेंगे। तो फिर बच्चों ये हम लोग का एजम्पशन है, ये हम लोग को मालूम नहीं था क्यों हम लोग ऐसा कर रहे थे। बच्चों अगर हम लोग को दूसरा इलेक्ट्रोड का अगर क्या निकालना है, उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करना है, तो फिर हम लोग को एक को क्या मान लेना पड़ेगा, रेफरेंस मान लेना पड़ेगा, उसका कंपैरिजन पे हम लोग दूसरे इलेक्ट्रोड का क्या निकालेंगे, उसका रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो फिर एक जो हम लोग को फिक्स करना था, किसको हम लोग फिक्स कर लिया, इधर पे जो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड था उसको हम लोग फिक्स कर लिए। तो फिर इसको हम लोग रेफरेंस मान के दूसरा इलेक्ट्रोड का हम लोग क्या करेंगे, उधर पे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करेंगे। तो बच्चों मैं इधर पे बोल लेता हूँ इसका कंस्ट्रक्शन पार्ट क्या लिखा हुआ है, हम लोग कैसे कंस्ट्रक्ट करेंगे। In the standard hydrogen gas electrode, hydrogen gas at 1 bar pressure is passed into 1 molar HCl at 298 Kelvin. बच्चों टेम्परेचर इधर पे 298 केल्विन मेंटेन कर रहे थे हम लोग, और इधर से हम लोग हाइड्रोजन गैस को पास कर रहे थे, और नीचे पे जो सॉल्यूशन था उसका कॉन्सेंट्रेशन कितना था, 1 मोलर HCl concentration था, और हाइड्रोजन गैस का प्रेशर कितना था, 1 बार था। In which a foil of platinum coated with platinum black remains immerse. हम लोग का नीचे पे क्या होगा, एक प्लेटिनम फॉइल हम लोग उसको क्या करेंगे, सॉल्यूशन पे डिप करके रखेंगे। तो फिर ये था उसका कंस्ट्रक्शन पार्ट। और इधर पे इंपॉर्टेंट क्या था, मैं उसका रिएक्शन क्या था, मैं उसको बोला रिडक्शन रिएक्शन अगर लिखेंगे, H plus एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, गेन करने के बाद हाफ एच टू फॉर्म करेगा। और साथ ही साथ हम लोग का इधर पे क्या होगा, उसका रिप्रेजेंटेशन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, आप लोग उसको नोट करके रखें। ये हम लोग का जनरली क्या होता है, जितना भी गैस इलेक्ट्रोड होगा, जब भी हम लोग गैसियस मॉलिक्यूल्स का जब हम लोग क्या करेंगे उधर पे उसका इलेक्ट्रोड फॉर्म करेंगे, उस टाइम पे हम लोग कुछ इस तरह से उसको रिप्रेजेंट करते हैं। और साथ ही साथ उसका आईयूपीएसी ने क्या बोला था कि हम लोग ये जो इलेक्ट्रोड है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, उसको हम लोग रेफरेंस मानेंगे, और उसका जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा उसको हम लोग कितना फिक्स करेंगे, जीरो फिक्स करेंगे, और उसके कंपैरिजन पे दूसरा जो इलेक्ट्रोड होगा उसका हम लोग इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को कैलकुलेट करेंगे। बच्चों कैसे कैलकुलेट करेंगे मैं आप लोगों को अभी बोलने जा रहा हूँ, तो फिर आप लोग देखते रहिए स्क्रीन पे। तो फिर देखिए इधर पे हम लोग क्या करने के लिए जा रहे हैं, determination of standard electrode potential of zinc electrode. बच्चों अभी हम लोग क्या करेंगे, कोई भी इलेक्ट्रोड, जैसे कि हम लोग अभी इधर पे किसको ले रहे हैं, जिंक को ले रहे हैं, जिंक का इलेक्ट्रोड को ले रहे हैं, तो फिर जिंक इलेक्ट्रोड का भी हम लोग क्या करेंगे, उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करेंगे। तो फिर चलिए हम लोग कैलकुलेट करते हैं, और कैसे कैलकुलेट करेंगे मैं आप लोगों को थोड़ा सा बोल रहा हूँ। बच्चों हम लोग का जो लेफ्ट हैंड साइड वाला जो बीकर था, लेफ्ट हैंड साइड पे हम लोग का क्या होता था, ऑक्सीडेशन होता था, मैं आप लोगों को पहले भी बोला था। और राइट हैंड साइड वाला जो बीकर होता था उस पर मेरा क्या होता था, रिडक्शन होता था। लेफ्ट हैंड साइड पे हम लोग का क्या होता था, ऑक्सीडेशन, तो फिर हम लोग बोलेंगे कि ये मेरा कौन सा हाफ सेल होगा, ऑक्सीडेशन हाफ सेल होगा। और जो राइट हैंड साइड वाला जो बीकर होगा वो मेरा कौन सा हाफ सेल होगा, रिडक्शन हाफ सेल होगा। बच्चों अभी और एक मैं आप लोगों को बात बोला था, मैं एक फॉर्मूला बोला था लास्ट क्लास पे, सेल पोटेंशियल कैसे कैलकुलेट करते हैं या फिर EMF कैसे कैलकुलेट करते हैं। EMF कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या था मेरा, E naught cell is equal to क्या था उधर पे, ई नॉट कैथोड माइनस क्या था E naught anode, E naught cathode minus E naught anode. और इधर पे हम लोग का कैथोड के जगह पे आप लोग क्या लिख सकते हैं, कैथोड मेरा कहाँ पे था, जहाँ पे रिडक्शन होता था, और रिडक्शन कहाँ पे होता है मेरा, राइट हैंड साइड वाला जो इलेक्ट्रोड होता है उधर पे रिडक्शन होता है। तो फिर आप लोग इधर पे लिख सकते हैं ई नॉट राइट माइनस क्या लिख सकते हैं, ई नॉट लेफ्ट लिख सकते हैं। बच्चों अभी देखिए हम लोग क्या करेंगे, एक गैल्वेनिक सेल कंस्ट्रक्ट करेंगे और लेफ्ट हैंड साइड पे हम लोग किसको प्लेस करेंगे, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को प्लेस करेंगे, और राइट हैंड साइड पे हम लोग का जो भी अननोन इलेक्ट्रोड होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, प्लेस करेंगे। अभी दोनों को हम लोग जब कनेक्ट करेंगे एक्सटर्नली कनेक्टिंग वायर के साथ, तो फिर हम लोग का उधर पे एक क्या होगा, क्या प्रेजेंट होगा, वोल्ट मीटर प्रेजेंट होगा, और इधर पे हम लोग का एक सॉल्ट ब्रिज भी होगा। मैं सॉल्ट ब्रिज को नहीं दिखा रहा हूँ, इधर पे सॉल्ट ब्रिज भी होगा। तो फिर आप लोग जब कनेक्ट कर देंगे पूरा का पूरा हम लोग का गैल्वेनिक सेल को जब हम लोग कंस्ट्रक्ट कर लेंगे, तो फिर हम लोग का ये जो वोल्ट मीटर होगा, वोल्ट मीटर पे हम लोग को क्या मिल जाएगा, सेल पोटेंशियल का वैल्यू मिल जाएगा। और जब आप लोग क्या करेंगे, जिंक इलेक्ट्रोड को कनेक्ट करेंगे, उस टाइम पे आप लोग का उधर पे सेल पोटेंशियल का वैल्यू कितना मिलेगा, 0.76 वोल्ट, और वो भी निगेटिव माइनस 0.76 वोल्ट। तो फिर आप लोग क्या करेंगे, इस वैल्यू को अगर हम लोग क्या कर देंगे, ई नॉट सेल के जगह पे पुट कर देंगे, ई नॉट सेल का वैल्यू हम लोग को मिल गया, कितना मिला, 0.76 वोल्ट। बच्चों ये हम लोग एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किए हैं। तो फिर उसके बाद क्या होगा, हम लोग का E naught right, right side पे हम लोग का क्या था, जिंक इलेक्ट्रोड था, तो फिर हम लोग इधर पे लिख लेते हैं E naught Z N two plus zinc, और माइनस इधर पे हम लोग का क्या होगा, E naught left, left side पे हम लोग का क्या था, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। तो फिर हम लोग को तो मालूम है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का उधर पे उसका जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा, आईपीएससी ने हम लोग को कितना मानने के लिए बोला था, जीरो मानने के लिए बोला था। तो फिर इधर पे E naught Z N two plus zinc, और ये जो वैल्यू होगा वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो फिर आप लोगों को इधर पे जो minus zero point seven six volt मिल रहा है वो किसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा, जिंक का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा। तो फिर आप लोग लिख सकते हैं लास्ट पे E naught Z N two plus zinc का रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू कितना होगा, minus zero point seven six volt. तो बच्चों बहुत ही सिंपल था, हम लोग क्या कर लिए इधर पे जो मेरा अननोन इलेक्ट्रोड था, कौन था, जिंक, उसका हम लोग क्या कैलकुलेट कर लिए, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल उसका कैलकुलेट कर लिए। और वो जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है वो मेरा कौन सा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा। क्यों? क्योंकि हम लोग इधर पे जो कॉन्सेंट्रेशन है, देखिए आप लोग वन मोलर कॉन्सेंट्रेशन लिख रहे हैं, इधर पे वन मोलर कॉन्सेंट्रेशन मतलब आप लोगों का जो सेल है उसका कंस्ट्रक्शन कहाँ पे हो रहा है, स्टैंडर्ड कंडीशन पे हो रहा है। बच्चों मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ गया है हम लोग कैसे जिंक इलेक्ट्रोड का क्या कर रहे थे, उधर पे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट कर रहे थे, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल नहीं स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो फिर नेक्स्ट पे चलिए अभी हम लोग कॉपर का भी हम लोग कैलकुलेट करने के लिए देखते हैं। फिर से अभी अगर हम लोग कॉपर इलेक्ट्रोड का क्या करने के लिए जाएंगे, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करने के लिए जाएंगे, तो फिर हम लोग का क्या होगा formula, E naught सेल is equal to क्या था, ई नॉट कैथोड माइनस क्या था, ई नॉट एनोड। और कैथोड मतलब क्या होगा, ई नॉट राइट, कैथोड पे रिडक्शन होता है। और जनरली हम लोग का जो कैथोड होगा वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, राइट साइड पे, और जो मेरा एनोड होता है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, लेफ्ट साइड पे प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट पे अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग का इधर पे जो वोल्ट मीटर जब कनेक्ट करेंगे standard hydrogen electrode left side पे प्लेस करने के बाद, और राइट हैंड साइड पे हम लोग क्या लेंगे, कॉपर इलेक्ट्रोड को लेंगे। उस टाइम पे हम लोग का उधर पे पोटेंशियल डिफरेंस या फिर सेल पोटेंशियल कितना मिलेगा वोल्ट मीटर पे, plus zero point three four volt मिलेगा, plus zero point three four volt मिलेगा। और अभी आप लोग क्या करेंगे, E naught right, right side पे मेरा क्या था, कॉपर था, कॉपर का आप लोग इधर पे क्या लिखेंगे, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल लिखेंगे, copper two plus copper minus left, left पे मेरा क्या था, E naught H plus H, और ये हम लोग को I P S C बोल के ही रखा है, हम लोग उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना मान के रखे हैं, उसका पोटेंशियल हम लोग जीरो मान के रखे हैं। तो अभी आप लोगों को जो इधर पे 0.34 वोल्ट जो सेल पोटेंशियल मिल रहा था वो किसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हो जाएगा, किसका Standard eletrode potential हो जाएगा, कॉपर टू प्लस कॉपर का, और उसका वैल्यू आप लोगों को कितना मिलेगा, प्लस 0.34 वोल्ट। तो फिर बच्चों आप लोग क्या किया, इधर पे दो अननोन इलेक्ट्रोड, फर्स्ट पे जिंक इलेक्ट्रोड, उसका क्या निकाला उधर पे Standard eletrode potential, नेक्स्ट पे आप किसका निकाला, कॉपर का, जो भी अननोन इलेक्ट्रोड था उसका हम लोग क्या निकाले इधर पे, उसका Standard eletrode potential कैलकुलेट कर लिए। बच्चों मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ रहा है कैसे हम लोग इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, अननोन इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करते हैं। उसके लिए हम लोग क्या मान लेते हैं, किसको रेफरेंस मान लेते हैं, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को हम लोग रेफरेंस मानते हैं। उसका जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा हमेशा कितना मानेंगे हम लोग, जीरो मानेंगे, और उसका कंपैरिजन पे दूसरा जितना भी हम लोग का अननोन एलिमेंट होगा सबका हम लोग क्या निकाल सकते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट कर सकते हैं। बच्चों ये जो हम लोग कैलकुलेट कर रहे थे बहुत सारे एलिमेंट्स के लिए, जब हम लोग कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करके उसका अगर हम लोग क्या करेंगे एक सीरीज़ बनाएंगे, वो जो सीरीज़ होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ बोलते हैं। तो फिर फाइनली मैं आप लोगों को लास्ट पे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ क्या होता है मैं आप लोगों को थोड़ा सा इधर पे बोल लेता हूँ। बच्चों हम लोग क्या कर रहे थे, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट कर रहे थे with the help of standard hydrogen electrode. और बच्चों जब भी हम लोग क्या करने के लिए जाएंगे, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कैलकुलेट करने के लिए जाएंगे with the help of standard hydrogen electrode, तो भी हम लोग को वैल्यूज मिल रहा था। मैं आप लोगों को किसका कैलकुलेट करके दिखाया था, आप लोग टेबल पे देख सकते हैं। जिंक का कैलकुलेट किया था, कितना निकला था, minus zero point seven six volt. और कॉपर टू प्लस का कितना निकला था उधर पे, कॉपर टू प्लस का आप लोगों को मिला था 0.34 वोल्ट। बच्चों जब भी हम लोग क्या करते हैं, जो अननोन एलिमेंट था उसका हम लोग क्या कैलकुलेट करते हैं, रिडक्शन पोटेंशियल कैलकुलेट करते हैं। कैलकुलेट करने के बाद उसको अगर हम लोग क्या करें, increasing order of reduction potential पे अगर हम लोग उसको अरेंज करेंगे, अरेंज करने के बाद हम लोग को जो उधर पे एक सीरीज़ मिलेगा, उस सीरीज़ को हम लोग जनरली क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ बोलते हैं। तो आप लोग इधर पे वैल्यू से देख सकते हैं, हम लोग अगर क्या करेंगे नीचे के तरफ पे जाते रहेंगे तो फिर उधर पे हम लोग का क्या हो रहा है, रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू उधर पे इंक्रीज हो रहा है। तो फिर इधर पे हम लोग का क्या हो रहा था, ये जो लेफ्ट हैंड साइड पे जो मैं इधर पे बना के रखा था, इधर पे क्या हो रहा है, जब हम लोग ऊपर से नीचे की तरफ जा रहे थे तो फिर रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू उधर पे क्या हो रहा था, इंक्रीज हो रहा था। और सिमिलरली हम लोग ऐसे जाके क्या होगा, और फिर हम लोग का नीचे पे और भी एलिमेंट्स है, उसको मेरा इधर पे लिखने के लिए जगह नहीं था, तो फिर मैं उसको क्या किया, राइट हैंड साइड पे आप लोगों के लिए इधर पे लिख के रखा। तो फिर इधर पे हम लोग का लीड के बाद पीबी, लीड के बाद हम लोग का जो नीचे पे जो एलिमेंट्स होगा ये सब एलिमेंट्स उसका प्रेजेंट होगा। तो फिर इधर पे हम लोग फिर से क्या करेंगे, नीचे की तरफ हम लोग जाते रहेंगे। तो फिर हम लोग का एकदम सेंटर पे हम लोग का कौन सा एलिमेंट हम लोग का प्रेजेंट होता है, हम लोग का उधर पे क्या प्रेजेंट होता है, हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है। तो फिर हम लोग का हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल हम लोग कितना मान रहे थे, जीरो मान रहे थे। ये आईयूपीएसी ने हम लोग को मानने के लिए बोला है क्योंकि वो मेरा रेफरेंस इलेक्ट्रोड है। और उसके बाद हम लोग का क्या होगा, नीचे की तरफ अगर हम लोग जाते रहेंगे उसका हम लोग का रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू हम लोग का क्या होता रहेगा, पॉजिटिव होता रहेगा। नीचे पे आप लोग जितना भी जाते रहेंगे पॉजिटिव होता रहेगा। और अगर आप लोग क्या करेंगे, हाइड्रोजन का ऊपर पे जाएंगे तो फिर उधर पे हम लोग का क्या होगा, बहुत ज़्यादा उधर पे क्या होता रहेगा, निगेटिव होता रहेगा। बच्चों एक बात आप लोग इधर पे याद करके रख लीजिए कि अगर हम लोग का क्या होगा, रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू अगर हाई होगा, रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू अगर हाई होगा, मैं ऊपर पे लिख के दिखा रहा हूँ, रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू अगर हाई होगा तो फिर उस इलेक्ट्रोड पे हम लोग का क्या होता है, रिडक्शन होता है। और अगर हम लोग का रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू अगर क्या होगा, कम होगा, लेस होगा, लेस होगा, उस टाइम पे उस इलेक्ट्रोड का हम लोग का क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। मतलब मेरा कहने का मतलब क्या है, जब भी आप लोग गैल्वेनिक सेल कंस्ट्रक्ट करते हैं तो फिर आप लोग उधर पे दो एलिमेंट्स को लेते हैं, तो फिर आप लोग जब भी दो एलिमेंट्स को लेंगे तो फिर उधर पे कहाँ पे रिडक्शन होगा, कहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा, आप लोगों को कैसे मालूम होगा? जिस पे रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू क्या होगा, ज़्यादा होगा, उधर पे रिडक्शन होगा, और जिस पे रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू कम होगा उधर पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। तो मैं आप लोगों को लास्ट क्लास पे डेनियल सेल के बारे में बोला था, उधर पे हम लोग जिंक इलेक्ट्रोड और हम लोग कॉपर इलेक्ट्रोड को लेके क्या कर रहे थे, उधर पे एक हम लोग डेनियल सेल को कंस्ट्रक्ट कर रहे थे। तो आप लोग देखिए इधर पे हम लोग का जिंक का क्या हो रहा था, ऑक्सीडेशन हो रहा था। क्यों ऑक्सीडेशन हो रहा था? क्योंकि जिंक का वैल्यू कितना है, minus zero point seven six volt, which is less than copper two positive. उसका हम लोग का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का वैल्यू, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू कितना था, plus zero point three four volt. तो फिर मैं आप लोगों को उसी बात को ही बोल रहा था, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल हाई होगा उधर पे रिडक्शन होगा, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल कम होगा उस पर मेरा क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। तो फिर इस बात को भी आप लोग क्या करके रखिए, याद करके रखिए अच्छे से। बच्चों हम लोग का ये जो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू क्या होता है एग्जाम पे दे देता है, तो फिर आप लोगों को याद नहीं करना है, लेकिन फिर भी आप लोग क्या कीजिए, इसको नोट डाउन करके रखिए, ताकि अगर आप लोग कहीं पे अगर इन केस अगर फंस जाए कि हम लोग का कहाँ पे रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू कितना होता है, तो आप लोग उधर से क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं।
तो बच्चों मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ रहा है हम लोग कैसे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को कंस्ट्रक्ट किए थे। उधर पे हम लोग का जितना भी एलिमेंट्स था उसका स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के साथ हम लोग उसका क्या निकाला, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, और उसको हम लोग in the increasing order of reduction potential उसको हम लोग अरेंज किया, और उसके बाद जो टेबल मिला उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बोलते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस पे क्या होता है, इधर से हम लोग का जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है उस पर हम लोग का बहुत सारा क्वेश्चंस क्या होता है फ्रेम कर सकते हैं वो लोग। तो फिर आप लोग क्या याद करके रखिए, इधर पे मेन जो बात आप लोग याद करके रखिए, अगर रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू हाई होगा तो फिर उधर पे रिडक्शन होगा, अगर रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू कम होगा उधर पे क्या होगा, मेरा ऑक्सीडेशन होगा। इस बात को आप लोग याद करके रखिए बच्चों। तो फिर आज हम लोग फर्स्ट पे किसका स्टडी किया, इधर पे हम लोग फर्स्ट पे स्टडी किया इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है, और उसके बाद हम लोग स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कब बोलते हैं, और उसके बाद हम लोग किसका स्टडी किया था, उधर पे स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का स्टडी किया था, उसका रिप्रेजेंटेशन, उसका रिएक्शन, और साथ ही साथ उसका आईयूपीएसी ने क्या बोला था, रेफरेंस इलेक्ट्रोड का जो हम लोग का रिडक्शन पोटेंशियल होगा उसको हम लोग कितना मानेंगे, जीरो मानेंगे। उसके बाद मैं आप लोगों को सिखाया कैसे हम लोग अननोन इलेक्ट्रोड का हम लोग क्या निकाल सकते हैं, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकाल सकते हैं with the help of standard hydrogen electrode. तो फिर मैं आप लोगों को जिंक का दिखाया, कॉपर का दिखाया। तो फिर अगर आप लोग क्या करेंगे, जितना भी एलिमेंट्स है, जितना भी नॉन एलिमेंट्स है, उसका अगर हम लोग रिडक्शन पोटेंशियल कैलकुलेट करेंगे with the help of standard hydrogen electrode, और उसके बाद जो आप लोग को सीरीज मिलेगा उसको आप लोग क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बोलेंगे। बच्चों ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप लोगों का CBSE में ये वाला टॉपिक इंक्लूडेड है, तो फिर आप लोग इसको अच्छे से स्टडी कीजिए। अगर समझ में नहीं आ रहा है तो फिर आप लोग वीडियो को फिर से देखिए, और अगर आप लोग को समझ में आए तो फिर एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ Share कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज का लेक्चर को हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे, धन्यवाद।
And on and on we'll go.